हेलो फ्रेंड्स, welcome. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो देखिए, आज बनाएँगे कटोरी चाट। तो कटोरी चाट बनाने के लिए यहाँ पे मैंने गेहूँ का आटा ले लिया है और गेहूँ के आटे के अंदर नमक डाल दिया है। नमक डाल के, पानी डाल के हम आटे को गूंद लेंगे। और फ्रेंड्स, इसकी जगह आप मैदा भी ले सकते हो, गेहूँ के आटे की जगह मैदा भी ले सकते हो। तो ये देखिए, और मैंने कुछ भी नहीं डाला इसके अंदर, सिर्फ नमक डाला है। और ये कटोरी चाट जो हम आज बनाएँगे ना, इसकी आप कटोरियाँ बनाकर भी रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो ये देखिए, मैंने आटा लगा लिया है और इतने से आटे से बहुत सारी कटोरियाँ बनकर तैयार हो जाएगी हमारी। तो पहले हम रोटी को बेल लेते हैं, बिल्कुल पूड़ी की साइज़ में बेलना है, जितनी बड़ी आपकी कटोरी हो ना इतनी बड़ी बेलना है। तो मेरी कटोरी ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटी छोटी सी ही है, तो मैं छोटी पूड़ी की साइज़ में बेल लूँगी। उसके बाद ये फोक ले लिया है, इससे छेद कर लेंगे ताकि हमारी जो पूड़ियाँ है ना, हम तेल के अंदर जो कटोरी की साइज़ में डालेंगे ना तो वो फूल के ऊपर नहीं आएगी। तो ये देखिए, फूलने के लिए हमने यहाँ पे छेद कर दिया है ताकि फूले नहीं। तो ये देखिए, और ऊपर से भी मैंने छेद कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे तेल गरम हो गया है कढ़ाई में, तो तेल में मैंने ये कटोरी डाल दी है। और उसके बाद आइट साइड से हमें तेल डालते जाना है, तो कटोरी है ना हमारी, ये छोड़ देगी आटे को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, किस तरीके से हमारी कटोरी बनकर आई है तैयार होकर। तो ये ऐसी कटोरियाँ हमने बनाई है। उसी तरीके से ये दूसरी कटोरी भी हम बना लेते हैं। और ये है ना, पंद्रह दिन तक ये कटोरी ख़राब नहीं होती है। अभी बारिश की सीज़न में ऐसा नहीं है कि ये एकदम नरम हो जाती है, नहीं होती है, क्योंकि एक तो पतली रहती है और फिर अच्छे से इसके अंदर तेल के अंदर अच्छे से गोल्डन फ्राई हो जाती है, तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है और क्रिस्पी बन के तैयार होती है। तो चलिए कर लेते हैं हम कटोरियों को तैयार। तो कटोरियों को तैयार करने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे क्या-क्या सामान लिया है। ये मैंने उबले आलू ले लिए हैं, उबले आलू को कट कर लिया है। थोड़ी सी मैंने बारीक वाली सेव ले ली है, अनारदाना ले लिया है, शिमला मिर्ची ले ली है, प्याज ले लिया है, टमाटर ले लिया है और फ्रेंड्स हरा धनिया भी लिया था मैंने, लेकिन वो कटोरी नहीं रखी मैंने, भूल गई मैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आलू को डाल देंगे इसके अंदर। ये मैंने है ना थोड़ी जल्दी में बनाया, इसलिए मैंने आलू को मसाला नहीं बनाया। अगर आप चाहो तो हरी मिर्ची और जीरे से इसको बघार कर मसाला भी बना सकते हो। तो ये देखिए आलू हमने सारी कटोरियों में डाल दिए हैं और सारी कटोरियों में आलू डालने के बाद में फिर यहाँ पे हम इसके ऊपर टमाटर डाल देंगे। तो बस टमाटर डाल देंगे और टमाटर को मैंने बारीक बारीक कट किया है, तो बारीक बारीक कट करने के बाद में ये टमाटर डाल दिया है।
और फ्रेंड्स, जितने भी मसाले हो ना आपके पास सब डाल दीजिए, जो आपके फ्लेवर के हो। ऐसा नहीं कि सब <laughs> मसाले मैंने बताए और सभी डाल दिए। जो आपके फ्लेवर के मसाले हो, वो जो आप पसंद करते हो वो मसाले इसमें है ना सब डाल दीजिए, बहुत अच्छा लगता है जितना भी मसाला जाएगा। तो यहाँ पे मैंने प्याज भी डाल दिया है, उसके बाद फिर शिमला मिर्ची काट कर रखी थी तो शिमला मिर्ची भी डाल दी है। और ये ऊपर से इसमें जा रही है धनिए की चटनी। तो धनिया की चटनी मैंने पहले ही बना कर रख ली थी तो ये देखिए धनिया की चटनी भी डाल दी है। उसके बाद इसमें डाल रही हूँ दही। तो इतनी सब हमारी चटनी जाएगी ना, दही जाएगा, धनिया की चटनी जाएगी और जो इमली की चटनी है ये जाएगी ना तो इससे टेस्ट और दुगना बढ़ जाएगा इसका। तो देखिए इमली की चटनी भी डाल दी है मैंने और इमली की चटनी डालने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मैं ये जीरावन। तो देखिए फ्रेंड्स कैसा जीरावन डाल रही हूँ। अगर आपके, आप जीरावन पसंद नहीं करते हो और जीरावन नहीं डालना है तो इसकी जगह आप नमक मिर्ची भी डाल सकते हो, वो भी अच्छा फ्लेवर देती है अच्छा लगता है उससे भी अगर आप तीखा पसंद करते हो तो। हरी मिर्ची के टुकड़े भी डाल सकते हो, मैंने नहीं डाला क्योंकि मेरे बच्चे भी खाएँगे तो मैंने बच्चों के हिसाब से बनाया। अनारदाना भी डाल दिया है हमने और उसके बाद फिर सेव डाल दी। सेव डालने के बाद में धनिया की पत्ती डाल दी। तो ये देखिए फ्रेंड्स बन के तैयार हो गई हमारी कटोरी चाट और आपको देख कर ही लगता होगा कि ये कैसी लगती होगी खाने में, बहुत टेस्टी है सच में एक बार। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।